R E C P F C share.
REC और पीएफसी पर रखिए नज़र, ये काउंटर्स वापस मूव करने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा एक्शन आरईसी में स्पेशली आपको अभी अभी बनते हुए देखा। एक बार विश्वेश जी से इस पर राय लेते हैं। विश्वेश जी, आरईसी पीएफसी बाजार के फेवरेट थे, उसके बाद हफ्ते की शुरुआत में हमने देखा बड़ा बड़ा कट आया वो आरबीआई के ड्राफ्ट नॉर्म्स के बाद, फिर एक रिकवरी की इसने कोशिश करी। अब क्या राय बनती है सर इन चार्ट्स पर? आरईसी इस समय थोड़ा एक्शन दिखाने की कोशिश कर रहा है।
जहाँ तक आरईसी की बात है दीपांशु, मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टॉक थोड़ा सा हैंगओवर में ही माना जाएगा। एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस था इसका 490 का, उसके ऊपर गया, फिर जो आरबीआई का प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग को लेकर न्यूज़ आया उसकी वजह से करेक्शन आया। अब वो करेक्शन के बाद भी हम 490 की रेंज को सस्टेन कर रहे हैं। कहीं भी मुझे ऐसा लगता है कि PSU is the you know market का सबसे volatile segment for the simple reason क्योंकि इलेक्शंस अराउंड है और इलेक्शन के अराउंड में अगर कुछ भी अच्छा एक्सपेक्टेड है तो पीएसयू चलेगा, कुछ भी अगर डाउटफुल है तो पीएसयू गिर जाएगा। और I was looking at some mutual fund data, बहुत left right centre position built हुई है by mutual funds in the you know PSU में, पर्टिकुलरली स्कीम्स का और फंड मैनेजर का नाम नहीं लूंगा, लेकिन एक चीज़ बहुत क्लियर है, 100 मिलियन शेयर्स के एवरेज वॉल्यूम हो रहा है आरईसी में, तो मतलब ये रिटेल तो है नहीं। तो ये जो जब गिरावट आती है तो वो मुझे लगता है बड़े इंस्टीट्यूशन हायर लेवल पे बुकिंग करते हैं, तो इसको खरीदना होगा। अगर दीपांशु चार्ट अच्छा ऐसा नहीं कहूँगा, तो 480 आए तो खरीदो या फिर कुछ मत करो। तो मेरा इवन दो चार्ट का व्यू अच्छा है, 480 आए तो ही खरीदना है आरईसी को।
हम्म, तो ये है आपके लिए आरईसी।